Hello guys, welcome back to my channel. Guys आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ Continental Food के बारे में। अब क्या हुआ है ना, लॉकडाउन है तो लॉकडाउन में हम इंडियंस ने सारे फूड ट्राई कर लिए, चाहे वो चाइनीज़ हो गया, साउथ हो गया, मैटर नहीं करता कि आप कहाँ से बिलोंग करते हो, बट आपको फूड इतना प्यारा है ना, मतलब हमको खाने के लिए हम लोग इंडियंस दीवाने हैं, तो हमें सारे तरीके के खाने पसंद है। तो आज की वीडियो में मैं आपको Continental Food के बारे में बताने वाली हूँ। अब जिनको नहीं पता है कि Continental Food क्या होते हैं, उनको इस चीज़ से पता चल जाएगा कि पता क्या होता है, कभी-कभी हम लोग सोचते हैं कि कॉन्टिनेंटल रेस्टो चले जाओ, या फिर कोई हमें सामने से आके बोलता है चलो कॉन्टिनेंटल रेस्टो चलते हैं, बट हमें पता ही नहीं है कि वहाँ पे क्या मिलने वाला है हमें, तो हम लोग थोड़े से ऐसे कंफ्यूज हो जाते हैं। तो आज की वीडियो देखने के बाद आप लोग श्योर हो जाओगे Continental Food में आपको क्या-क्या मिलता है, और मैं आपको बता भी दूंगी कि आप उसको कैसे बना सकते हो लॉकडाउन में, अपने घर पे लोगों को कैसे इम्प्रेस कर सकते हो, फैमिली को खिला के। तो वेट ना कराते हुए फटाफट वीडियो स्टार्ट कर देते हैं। सो गाइस, जो हमारा फर्स्ट नंबर पे है वो है हमारा क्रिस्पी कैलामारी रिंग्स। तो क्रिस्पी कैलामारी रिंग्स के बारे में आपको पता ही होगा कि अगर आप सी फूड पसंद करते हो तो आपको ये चीज़ पसंद आने वाली है, because of ये बहुत टेस्टी होता है और स्कॉट से बना होता है, तो स्कॉट के बारे में आपको पता ही होगा कि वो बहुत टेस्टी होती है। और हम लोगों को पकोड़े जैसी चीज़ें खाना पसंद है, राइट, तो ये उसी के जैसे बनता है। इंग्रेडिएंट्स क्या है इसके अंदर, बहुत सिंपल है। स्कॉट्स की आपको रिंग कट करनी है, then आपको टेम्पुरा बैटर लेना है, लेमन लेना है हाफ, एंड पार्सले स्प्रिंग्स लेनी है, Thai chilli sauce, refined flour, और सिंपल सा उसको हमें, हमें तल लेना है ऑब्वियसली। तो वो ऑलरेडी राउंड ही होती है, मतलब स्कॉट्स राउंड में ही होती है, रिंग करके कट करते हैं तो, और उसको पकोड़े के जैसे पका लेना है। एंड इंडियंस के बारे में आपको पता है, चाहे वो कोई भी फूड हो, बट वो लोग अपना एक अलग ही उसमें टेस्ट डालते हैं, लाइक चिली हो गया या फिर मसाले हो गए, वो सारी चीज़ें हम लोग अपने हिसाब से डालते हैं। बट आप इस तरीके से भी बनाओगे तो बहुत टेस्टी बनने वाला है जो भी, क्योंकि एक तो वो सी फूड है, ऊपर से वो पकौड़ों के जैसे बनेगा, एंड चिली सॉस के साथ यम माउथ वाटरिंग वाला सीन है यहाँ पे। तो सेकंड है यहाँ पे हमारा Paneer Steak। अब Paneer Steak ये थोड़ा थोड़ा हम लोग ना इसको ग्रिल्ड पनीर भी बोल देते हैं, क्योंकि ये दिखता वैसी ही है, क्योंकि हमें इसको ग्रिल्ड ही करना होता है बेसिकली। तो इसमें हमें पनीर, वेजिटेबल्स चाहिए होते हैं, सॉसेस, मस्टर्ड ऑयल, और उनको उसको ऐसे स्टिक करके हमें ग्रिल्ड ही करना होता है, उसके ऊपर सॉस लगा के, तो बहुत टेस्टी बनता है। सो इफ़ अगर आपको वेजिटेबल्स ज़्यादा खाना पसंद है तो उस चीज़ में आप ये सारी चीज़ कर सकते हो, और दिखने में भी बहुत अच्छा लगता है। सो अगर आप इंस्टाग्राम वगैरह पे स्टोरी पोस्ट करते हैं तो उसके लिए बेटर रहेगा थोड़ा सा, तो आप इसको बना सकते हैं घर में और बहुत ईजी तरीके से। एंड सेकेंडली उसके बाद हम लोग बताते हैं यहाँ पे है ईस्ट वेस्ट स्प्रिंग्स रोल्स।
तो स्प्रिंग रोल तो सभी ने खाए हैं, बहुत नॉर्मली है, बहुत कॉमन है, सभी खाते हैं, बट ये थोड़े डिफरेंट तरीके से बनते हैं। तो इसमें थोड़े डिफरेंट है, स्प्रिंग रोल अनियन बल्ब्स होते हैं, ग्रीन बेल पेपर होती है, टोमेटो होते हैं, वो भी सन ड्राइड, ब्रेड क्रम्स होते हैं, पार्मेशन चीज़ होता है, जिंजर चीज़ होते हैं, बफेलो मोज़रेला चीज़। तो ये चीज़ ही ज़्यादा है। लाइक हम लोगों ने स्प्रिंग रोल खाए हैं तो हम लोगों ने ज़्यादातर चाइनीज़ वाले खाए हैं, बट ये थोड़ा डिफरेंट तरीके से बनता है। सो गाइज अगर आपको रेसिपी वगैरह जानना है कि आप कैसे इसको बना सकते हो तो नाम मैं आपको बता रही हूँ, यूट्यूब पे सर्च करो और आपको हज़ारों रेसिपी मिल जाएंगी कि आप कैसे बना सकते हो। तो बहुत ईजी है। तो स्प्रिंग रोल तो ऑब्वियसली tasty होते हैं एंड ये है ईस्ट वेस्ट स्प्रिंग रोल्स, तो इसमें थोड़ा डिफरेंट होगा, तो आप ट्राई कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा grilled chicken breast with chillies and lemon grass. तो चिकन, जितने भी चिकन लवर हैं तो बस क्या ही बोलूँ, मैं भी हूँ एक्चुअली, तो मैं बहुत मिस कर रही हूँ लॉकडाउन में, तो मैं पक्का बनाने वाली हूँ इसको। तो सिंपल सा तरीका है गाइज, आपको दो चिकन ब्रेस्ट लेने हैं, one teaspoon, teaspoon red wine लेनी है, वन टीस्पून स्पून सॉस लेना है। तो अब एक बात बताओ, हम लोग ना इंडियंस हैं तो हम लोग रेड वाइन वगैरह ये सारी चीज़ें ना खाने में डालना पसंद नहीं करते, बट if अगर आप बनाना चाहते हो और आपके पास है ऑलरेडी स्टॉक है तो आप बना सकते हैं। एंड इसमें क्या करना है, आपको सिर्फ मैरिनेट करना है, वन टीस्पून चिली फ्लेक्स लेने हैं, हाफ स्पून आपको रिंड ऑफ द लेमन लेना है, हाफ स्पून आपको स्वीट पेपरिका लेना है, हाँ वन स्पून आपको गार्लिक लेना है, वन स्पून है कोरिएंडर लीव्स, चॉप कर लो और जैसे आप बनाना चाहते हो उसको वैसे बना सकते हो। स्मैश करना पड़ेगा और इसमें पटेटो ले लो थोड़ा सा ताकि थोड़ा वो हैवी हो जाए और टेस्ट उसका अलग हो जाए। तो आप इस तरीके से बना सकते हो। बाकी चिकन ना इंडियन जैसा बनाते हैं तो मेरे घर में जैसा बनता है वो थोड़ा डिफरेंट तरीके से बनता है, बट हम बात कर रहे हैं Continental Food की, तो हमें इनके जैसे थोड़ा सा बनाना पड़ेगा, इनके जैसे थोड़ा सा चलना पड़ेगा, तो आप उसमें भी बना सकते हैं। अब अब इतना सारा खाना हो गया, थोड़ी सी बात हम लोग कर लेते हैं अब मीठे की। ऑब्वियसली डेजर्ट तो सबसे पहले है, आप ये सब खाओगे, डेजर्ट ना खाओ तो खाना कंप्लीट नहीं होता। तो अब बात करते हैं हम डेट एंड वॉलनट पाई। तो पाइज तो आजकल सभी खाने लगे हैं, पहले होता था इंडियन लोग को पता भी नहीं होता था कि पाइस क्या है, तो अब तो सबको ही पता है, सभी सारा फूड खाना पसंद करते हैं। इनफैक्ट इंडियन इतने वो हो गए ना कि यार हमें ये वाला फूड ट्राई करना है, ये वाला फूड ट्राई करना है, तो हम लोग ज़्यादा फूड ट्राई करते हैं क्योंकि हम लोग फूडीज़ होते हैं बचपन से। तो यही चीज़ है, इसमें भी आप बहुत ईजिली इस पाई को बना सकते हैं। You need one cup refined flour, one teaspoon powder sugar, one third part cup butter लेना है, कोल्ड वाटर लेना है, मिक्स कर लेना है। एट ग्राम्स वॉलनट लेना है, ऑब्वियसली वॉलनट का है ये तो वॉलनट तो लेना ही पड़ेगा। चॉप कर लो बहुत फाइनली। फोर्टी ग्राम्स डेट्स लेनी है, चॉप फाइन।
एंड वन कप मिल्क लेना है आपको, मिक्स कर लो टू स्पून कॉर्नफ्लावर के साथ। One and fourth cup butter लेना है, वन एंड फोर्थ कप आपको शुगर लेना है और उतना ही आपको ब्राउन शुगर लेना है। And three to seven inch pie dish आपको बेक करना है। तो बहुत ईजिली है पाई की भी आप देख सकते हैं रेसिपी, मतलब कि रेसिपी मैंने आपको इंग्रेडिएंट्स बता दिए हैं, बट कैसे बनाना है ऑब्वियसली मैं आपको नहीं दिखा सकती हूँ, तो वो आप यूट्यूब पे देख सकते हो बहुत ईजिली। आपको सिर्फ सर्च करना है और जैसे मैंने बताया आपको हज़ारों पता नहीं कितनी सारी आपके पास वीडियोस आ जाएंगी जिसमें आप ये सब बना सकते हो। बट ये बहुत ईजी था इसलिए मैंने आपको ये वाला बताया। So if you like walnut pie तो आप इसको ट्राई कर सकते हैं। और अगर आपको और Continental Food के बारे में जानना है तो नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी, आप वहाँ पे जाके चेक कर सकते हो। और अगर आप इसमें से कुछ भी बना के खाने वाले हो ना गाइस, तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपने क्या बनाया था और कैसा लगा, ताकि मैं भी अपने घर पे ट्राई कर सकूँ। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो, साइड में जो बेल आइकन है उसको प्रेस करना ना भूले, ताकि नेक्स्ट टाइम मैं आपके लिए वीडियो लेके आऊँ तो आप उसको मिस ना कर पाएँ। अब मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then happy shopping, bye bye.